असलाम अलेकुम रहमतुल्ला वेलकम बैक आज की वीडियो का टॉपिक है Find Polyline Direction in AutoCAD अगर आपके पास किसी भी टाइप की कोई polyline हो जिसकी direction आपके लिए unknown हो आपको नहीं पता कि उसकी direction किस side में है वो आटोमेटकली आप कैसे डिडेक्ट कर सकते हैं इस वीडियो में यहीं देखेंगे वीडियो स्टार्ट करने पहले आप लोगों से रॉक्वेस्ट है अकर आप चैनल पर नए है तो आप सब्सक्राइब जूरूर कर ले ताकि न्यू आने वाले वीडियो के अगाल नाट्यूकेशन आपको आन्टाइम मिल सके तो इसके लिए मेरे पास लिस्प है यहां पर यह लिस्प है direction of polyline इसकी शाड क्माड है PLD यहांपर मैंने इसको लोड कर दिया है अभी इसकी में command जो है वो इंटर करता हूँ PLD ओके यहां पे मैंने इसको इंटर किया तो अभी select object की मेरे पास option आ रही है आपने just polyline पे click करना है और ये इसकी direction शो कर देगा यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसकी direction ये है मैं फिर space bar press करता हूँ यहाँ पे जो भी है polyline होनी चाहिए आपकी ठीक है और ये direction जो है वो आपको automatically बता देगा अभी यहाँ पे ये जो arrow mark है ये temporary है ये just direction शो करेगा जैसे ये आप इसको zoom in ये zoom out करेंगे तो ये जो arrow है ये यहाँ से drawing से चले जाएंगे यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जैसे मैंने इसको zoom in zoom out किया है तो यहाँ से ये direction गैब हो गए है तो अभी यहाँ पे जैसे अभी हमने एक इसकी direction चेक की तो ये outward है अभी अगर हमने इसकी direction चेंज करनी हो यहाँ पे तो ये modify panel में ये drop down arrow है यहाँ से ये जो arrow बने है reverse की यहाँसे आप क्लिक करें तो यह direction जो है यह अभी इसकी change हो गई है तो यहाँ पर मैं command देता हूँ तुबारा PLD और यहाँ पर जैसे ही अभी मैंने इसको यह किया है command दिया है तो इसकी direction यह change हो गई तो इस तरह आप किसी भी line की direction जो है वो change कर सकते है आपका data किसी भी type का हो सकता है क्रिवर हो सकता है किनाल हो सकती है या कोई भी wal हो सकती है रोड हो सकता है अगर आपको उसकी direction मğlומ करनी है तो वह आप इस तरह से कर सकते हैं अगर आपने इसके साथ permanent arrow लगाना है तो वह आप अपना कोई भी यहाँ पर आप create करके आप मेर अलाइन्मेंट के मेर कमान से भी कर सकते हैं उसको ब्लाग की सूथ में भी कर सकते हैं और पाथ हैरे से भी कर सकते हैं तो यहां पर मेरे पास एक ब्लाग मैंने करियेट किया हुआ है तो मैं इसको कॉपी करता हूँ यहां पर जैसे मैंने इसको यहाँ पर copy किया ओके और यहाँ पर यह जो है मैं इसको थोड़ा सब rotate कर लेता हूँ यह मैंने rotate कर लिया इसको ओके और इसको मैं अब इसे यहाँ से move करके इसके थोड़ा सब पास्में कर देता हूँ ठीक है, यहां पे अगर आगर आपे इस path पे अभी जो है, यह arrow चाहिए, throw out, तो यहां पे यह array command है, array command में आप यहां पे path arrow ले सकते हैं, और यहां से आपने अपना object select करना है, space bar press करना है, और path जो है वो select करना है, यहां पे आप लोग देख सकते हैं, यह arrow हमारा इसके साथ ज इसकी spacing जो है, जहां जैसे आपको required हो, आप उसके साफ से इसको कर सकते हैं, तो उमीद है इस वीडियो में यह concept clear हो गया होगा, कि आप अपनी polyline की direction अगर आपको required है, तो अगर वो opposite direction में है, तो उसको आप change कैसे कर सकते हैं, और अगर आपने उसके साथ permanent marker लगाना है, तो आप कैसे लगा सकते हैं, तो इस वीडियो में इतना ही, थैंक्स वर वाचिंग, अल्ला आफिस